जय माता दी मित्रों, मेरा नाम पंडित Prakash Joshi, स्वागत है मेरे YouTube, Facebook channel Astro Vaani में। मित्रों, आज हम चर्चा कर रहे हैं मेष राशि के अक्टूबर के मंथली राशिफल की, यानी मेष राशि की कैसी होगी धन की, स्वास्थ्य की, परिवार की स्थिति, इसके बारे में इस कार्यक्रम में डिटेल में कर, चर्चा करेंगे। अक्टूबर के महीने में मेष राशि वालों के जीवन में कम से कम 10 घटनाएं घटित होने वाली है ग्रह गोचर के अनुसार। अब वो घटनाएं क्या होगी इसके बारे में चर्चा करेंगे। साथ ही साथ अक्टूबर का महीना ज्योतिष के अनुसार बहुत खास है। तीन बड़ी घटनाएं अक्टूबर के महीने में आकाशीय ब्रह्मांडीय क्षितिज में होने वाली है, उसको मैं पहले अवगत करा, कराना चाहता हूं। तो तीन बड़ी घटनाएं अक्टूबर में होंगी। पहला, 14 अक्टूबर को देखा जाए तो सूर्य ग्रहण लगने वाला है। 28 अक्टूबर को चंद्र ग्रहण लगने वाला है। साथ ही साथ 30 अक्टूबर को राहु केतु का राशि परिवर्तन होने वाला है। यानी देखा जाए तो 18 साल बाद राहु देव मेष राशि से छूटकर और कहीं ना कहीं मीन राशि में, यानी वक्री होते हुए पीछे चलते हुए मीन राशि में जाने वाले हैं। और एक राशि में 18 महीने रहते हैं, ये भी मैं आपको बता दूं। यानी ये तीन बड़ी घटनाएं हो रही है, यानी 14 अक्टूबर को सूर्य ग्रहण, 28 अक्टूबर को चंद्र ग्रहण और 30 अक्टूबर को राहु केतु का राशि परिवर्तन। चलिए अब हम चर्चा करते हैं कि अक्टूबर के महीने में मेष राशि यानी Aries की 10 घटनाएं क्या होगी उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। पूरा कार्यक्रम डिटेल से आप लोगों को देखना ही याद रखिएगा। सबसे पहली घटना के बारे में चर्चा करते हुए पहले मैं कुंडली दिखाना चाहूंगा। तो ये कुंडली आप देख रहे हैं, मेष राशि की कुंडली है। गुरु और चंद्रमा और राहु तीनों ग्रह आपकी राशि में ही अक्टूबर के महीने में बैठे हुए हैं। यानी कहीं ना कहीं आपका स्वभाव कुछ अजीबोगरीब होने वाला है, आप उसके बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे। चतुर्थ भाव में शुक्र बैठे हैं, तो शुक्रदेव अक्टूबर के महीने में मालव्य योग बनाने वाले हैं मेष राशि का, तो इससे आपको फायदा होगा। बुध आपके कहीं ना कहीं पंचम भाव में बैठे हैं, जैसा आप देख रहे हैं। सूर्य और मंगल आपके छठे भाव में बैठे हैं और केतु आपके सातवें भाव में बैठे हैं। ये ग्रह गोचर की स्थिति है। पहले पहली घटना के बारे में बात करें तो गुरु, चंद्रमा और राहु अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं अक्टूबर में आपकी राशि में बैठे हैं, तो आपका, क्योंकि गुरु क्या है, गुरु ज्ञान का कारक है, शांति का कारक है, उसके साथ में राहु का आ जाना और मन का कारक चंद्रमा का साथ में मिलान हो जाना, यानी अक्टूबर का महीना मेष राशि वालों को कोई नहीं समझ पाएगा। यानी आपका नेचर अनप्रिडिक्टेबल होने वाला है, सबको चौंकाने वाला है। कुछ आप ऐसे काम करेंगे कि सब कहेंगे हैं ये इन्होंने करा है, मान ही नहीं सकते। तो अनप्रिडिक्टेबल आपका नेचर रहेगा। कभी आप पूजा पाठ करते हुए नजर आएंगे, कभी आप पूजा पाठ को अंधविश्वास बताते हुए भी नजर आएंगे, कभी आप डरते हुए नजर आएंगे, कभी आप आत्मविश्वासी बनते हुए नजर आएंगे। यानी पल में तोलना पल में माशा, ऐसा आपका नेचर होने वाला है। कभी आप चिड़चिड़े हो जाएंगे, पति पत्नी परिवार को खूब डांटने वाले हैं, कभी आप बहस करने वाले हो जाएंगे, कभी आप प्रेम और सपोर्ट करने वाले हो जाएंगे। तो कुल मिला के देखा जाए तो अक्टूबर के महीने में भाई आपके क्रोध, आपके बहस, आपके दिमाग का कुछ नहीं कहा जा सकता। यानी अक्टूबर का महीना आपका अनप्रिडिक्टेबल नेचर रहेगा। पहली घटना तो यही है। साथ ही साथ देखा जाए तो एक तारीख से लेकर पंद्रह तारीख तक आपके अंदर क्रोध ज्यादा रहेगा, ऐसा योग नजर आ रहा है। आप दूसरी घटना के बारे में बात करें तो तीन अक्टूबर से मंगल और गुरु दोनों आमने सामने आ जाएंगे। कहीं ना कहीं देखा जाए तो गुरु तो आपके मेष राशि में बैठे हैं, मंगल भी तुला राशि को तीन अक्टूबर को आ जाएंगे, आमने सामने रहेंगे। समसप्तक योग मंगल और गुरु का बनने वाला है। अब ये जो समसप्तक योग बनेगा, इससे देखा जाए तो आपके विदेश संबंधी काम सफल होते हुए नजर आएंगे, या विद्या संबंधी या गवर्नमेंट में कुछ एप्लीकेशन कुछ अप्लाई किया है तो वहां से आपको पॉजिटिव रिजल्ट मिलता हुआ वीजा या आपका गवर्नमेंट एप्लीकेशन का नजर आएगा, या विदेश संबंधी आपको कोई खुशखबरी या कोई बड़ा काम आपका बन सकता है समसप्तक योग के कारण। तीसरी घटना के बारे में बात करें तो तीसरी घटना ये है कि धन भाव के स्वामी आपके शुक्र हैं, और शुक्र देखा जाए तो शुक्र का गोचर सिंह राशि में होगा, एक अक्टूबर को ही होगा और शाम के चार बजे के बाद होगा। तो एक अक्टूबर से लेकर और इकतीस अक्टूबर तक देखा जाए तो शुक्र सिंह राशि में चले जाएंगे, यानी अच्छा बुरा दोनों प्रकार का रिजल्ट फाइनेंस में अक्टूबर के महीने में मेष राशि को मिलने वाला है। यानी शुक्र जो है आपके पंचम भाव में बैठेंगे तो अच्छा बुरा रिजल्ट मिलेगा। अच्छा क्या अच्छा क्या मिलेगा इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। अच्छा रिजल्ट ये है कि आपको धन संबंधी कोई बड़ी डील आपकी अचानक बन जाएगी, या अचानक ही धन संबंधी कोई लाभ आपको देके जाएगा। यानी कोई व्यक्ति आएगा, कोई जान पहचान से कोई व्यक्ति आएगा, आपको अच्छा लाभ दे सकता है या आपको अच्छा खासा कमीशन प्राप्त हो सकता है, ऐसा योग नजर आ रहा है। साथ ही साथ देखा जाए तो शुक्र सिंह राशि में जब भी बैठ जाते हैं तो व्यक्ति अपनी कामुकता पे, भोग विलासता पे बहुत पैसा खर्च करता है, यानी आपके मन पे आपका कंट्रोल नहीं होगा। यहाँ पर आपको अचानक धन लाभ भी हो रहा है अक्टूबर के महीने में, और अक्टूबर के महीने में आप कामुकता या भोग विलास में आके खूब सारा धन खर्च भी कर सकते हैं, ऐसा योग नजर आ रहा है। दूसरों को इम्प्रेस करने के चक्कर में आप फिजूल खर्ची भी अक्टूबर में मेष राशि वाले कर सकते हैं, ऐसा योग नजर आ रहा है।
चौथी घटना के बारे में अगर हम बात करें तो अक्टूबर के महीने में देखा जाए तो चंद्रमा राहु एक साथ बैठे हैं। चंद्र राहु जब भी एक साथ बैठते हैं तो कहीं ना कहीं विष योग बनता है, तो घर के अंदर चोरी का योग अक्टूबर के महीने में बन रहा है। जब भी आप अक्टूबर में पाँच सात दिन के लिए कहीं जाते हैं तो घर में ताला सिर्फ लगा के ना जाएं, किसी को घर में रख के जाएं, क्योंकि अक्टूबर के महीने में आपका चोरी का योग बन रहा है, तो थोड़ा आपको सावधान रहना है। अगर आपकी सावधानी हटी तो दुर्घटना घटी हो सकती है मित्रों। तो ऐसे में अक्टूबर के महीने में कहीं भी आप दूर जा रहे हैं, पाँच सात दिन के लिए जा रहे हैं, तो थोड़ा ध्यान रखिएगा। पांचवी घटना के बारे में बात करें तो पांचवी घटना का संबंध है संतान से संबंधित। जो मेष राशि वालों की छोटी बड़ी संतान है उनसे देखा जाए तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो संतान भाव के स्वामी सूर्य हैं और सूर्य अक्टूबर के महीने में संतान से संबंधित आपको या संतान को मिश्रित फल दे सकते हैं। यानी एक तारीख से लेकर और सत्रह अक्टूबर तक देखा जाए तो सूर्य देव कन्या राशि में रहेंगे सत्रह तारीख तक और छठे भाव में रहेंगे। छठा भाव रोग भाव होता है, तो संतान को ईएनटी की प्रॉब्लम, गले से संबंधित प्रॉब्लम, कफ से संबंधित सर दर्द की परेशानी या वायरल इन्फेक्शन रह सकता है संतान को। अठारह तारीख से लेकर और तीस अक्टूबर के बीच में अगर देखा जाए तो छोटी संतान का तो नॉर्मल है, क्योंकि देखा जाए तो अठारह तारीख से इकतीस तक सूर्यदेव छठे भाव से निकल के देखा जाए तो सातवें भाव जहाँ जहाँ सात नंबर लिखा है वहां आ जाएंगे। और बड़ी संतान को देखा जाए तो ऐसे में सूर्य और केतु एक साथ मिलेंगे तो बड़ी संतान यानी अठारह प्लस जो भी संतान है उनको 18 तारीख से लेकर 31 अक्टूबर तक वाहन चलाते हुए सावधानी रखनी है। वाहन से छोटा मोटा एक्सीडेंट के योग नजर आ रहे हैं, वाहन से चालान के योग नजर आ रहे हैं। करियर में अक्टूबर का महीना, चाहे विद्या में अक्टूबर का महीना अच्छा है। तो कुल मिला के देखा जाए तो एक तारीख से लेकर और सत्रह तारीख तक जब सूर्य कन्या राशि में रहेंगे तो संतान को ईएनटी हेल्थ की प्रॉब्लम, वायरल इन्फेक्शन रह सकता है छोटी बड़ी संतान को। और 18 से लेकर 31 अक्टूबर तक देखा जाए तो संतान को वाहन चलाते हुए भाई सावधानी रखनी है। तो हेल्थ के लिए अक्टूबर का महीना चाहे छोटी संतान हो या बड़ी संतान हो उनके लिए अच्छा नहीं। यदि आपकी संतान नहीं है तो ये नियम स्वयं आप पे अप्लीकेबल होते हैं। अगर आप कुंवारे हैं तो आपको सावधानी रखनी है। अब बात करते हैं छठी घटना की। तो छठी घटना मेष राशि वाले विद्यार्थी स्टूडेंट के लिए, यानी अक्टूबर का महीना जो मेष राशि वाले स्टूडेंट है उनको नया कुछ सीखने का मौका मिलेगा, क्योंकि जब भी बुध देखा जाए तो तुला या कन्या राशि में होते हैं, या कन्या और तुला दोनों ही बौद्धिक राशि होती है, ऐसे में में देखा जाए तो रुचि डेवलप हो जाती है, यानी इच्छा शक्ति और रुचि आपकी इंटरेस्ट जागृत होता है। ऐसे में व्यक्ति कुछ ना कुछ सीखता है, सीखने की कोशिश करता है। तो कुल मिला के देखा जाए तो कुछ ना कुछ विद्यार्थी नया सीखने वाले हैं, या तो ऑनलाइन सीखेंगे या नया कुछ सब्जेक्ट का सीखने वाले हैं, एक्स्ट्रा क्लास आप लेने वाले हैं। तो कुल मिला के नया अक्टूबर में आपके जीवन में कुछ सीखने की, स्टूडेंट के जीवन में शुरुआत होगी। जब भी सूर्य कन्या और तुला में होते हैं तो ऐसा ही होता है जीवन में, याद रखिएगा। सातवीं घटना के बारे में बात करें तो भाई नौकरी वालों पे जितने भी मेष राशि वाले हैं वो ध्यान से सुने, वो नौकरी वालों पे घटित होगी। अक्टूबर का महीना बहुत अच्छा रहने वाला है और खासकर जब अच्छा रहेगा जब तक बुध आदित्य योग बनाए, यानी सूर्य और बुध एक साथ कन्या राशि में रहेंगे और ये रहेंगे एक तारीख से लेकर अठारह अक्टूबर तक सूर्य और बुध कन्या राशि में रहेंगे। तो आ, तो जो जितने भी मेष राशि वाले हैं उनको नई नौकरी के ऑफर मिल सकते हैं, नया प्रोजेक्ट मिल सकता है। और ये जो 18 दिन है आपकी परफॉर्मेंस ऑफिस में सबसे बेहतर रहेगी, जबरदस्त सेल रहेगी, बॉस आपके काम की तारीफ करेंगे, मैनेजमेंट आपसे प्रभावित रहेगा। भैया 18 दिन मेष राशि वालों का जादू जबरदस्त चलेगा जब तक सूर्य और बुध कन्या राशि में रहेंगे। फिर देखा जाए तो 19 से लेकर 31 अक्टूबर में वो तुला राशि यानी अपनी नीच राशि में आ जाएंगे। यहां देखा जाए तो थोड़ा आप जल्दीबाजी में कोई काम ना करें, याद रखिएगा। यहां पर जल्दीबाजी में काम करने से आपके काम में बड़ी गलतियां हो सकती है, अन्यथा नॉर्मल है। आठवीं घटना के बारे में बात करें तो इसका संबंध है दाम्पत्य जीवन में, यानी दो बड़े ग्रह पॉजिटिव है दाम्पत्य जीवन में। पहला देखा जाए तो सिंह राशि में शुक्र है, ये आपके लिए पॉजिटिव है। दूसरा मंगल और गुरु का आमने सामने होने से समसप्तक योग बन रहा है, यानी मंगल देखा जाए तो तुला राशि में चले गए हैं और गुरु मेष राशि में, और एक दूसरे को दृष्टि दे रहे हैं, यानी कि समसप्तक योग नजर आ रहा है। तो इसका प्रभाव, इन दो पॉजिटिव चीजों का प्रभाव दाम्पत्य जीवन में पड़ने वाला है। पहला देखा जाए तो मेष राशि के प्रेमी प्रेमिका लव कपल के लिए पूरा महीना अक्टूबर का देखा जाए तो आपका पार्टनर करियर से या अपनी पर्सनल लाइफ से संबंधित कोई बड़ी खुशखबरी अक्टूबर में आपको देने वाला है, ऐसा योग नजर आ रहा है। पार्टनर को पद धन का लाभ अक्टूबर के महीने में होगा, मंगल और गुरु के समसप्तक थे ये या ये योग बन रहा है। साथ ही साथ तीसरी घटना के बारे में बात करें तो आपके पार्टनर को उनके माता-पिता से कोई गिफ्ट मिल सकता है, कोई मोबाइल, कोई भौतिक वस्तु का लाभ, टीवी, मोबाइल, गाड़ी का लाभ आपके पार्टनर को हो रहा है। तो कुल मिला के देखा जाए तो जो भी आपके पार्टनर है उनके लिए तो अक्टूबर का महीना अच्छा है। बात करें पति पत्नी के बारे में तो 1 से लेकर 31 अक्टूबर तक देखा जाए तो पार्टनर का देखा जाए, पार्टनर आपको संतान संबंधी कोई खुशखबरी दे सकता है या संतान से रिलेटेड कोई खुशखबरी पार्टनर के थ्रू आपको मिलेगी, जिससे आप खुश हो जाने वाले हैं। साथ में जो संतान है उनकी पीठ थपथपाने वाले हैं, संतान पे गर्व महसूस करने वाले हैं और वो खुशखबरी आपको पार्टनर के थ्रू ही अक्टूबर में मिलने वाली है। दूसरा देखा जाए तो पार्टनर को कोई सोना चांदी का लाभ होगा या तो पार्टनर को कोई सोना चांदी दिलाने वाला है। अब वो कौन दिलाने वाला है समझ तो आप गए होंगे, यानी पार्टनर को सोना चांदी का लाभ होगा। नौवीं घटना के बारे में बात करें तो भाई ये व्यापारी वर्ग पे हो रही है, यानी कि देखा जाए तो अक्टूबर का महीना व्यापारी वर्ग का नॉर्मल मंथ है, फिर भी दो भागों में बटा है, यानी एक तारीख से लेकर और 14 अक्टूबर तक देखा जाए तो व्यापारी लोग नोट गिनने में, ऑर्डर गिनने में बिजी रहेंगे, बिजी रूटीन रहेगा, धीमे धीमे काम की उन्नति होगी, यानी धीमे धीमे 14 अक्टूबर तक व्यापारी दुकानदार बहुत बिजी रहने वाले हैं, यानी कि सेल तो होगी, उसके हिसाब से आप बिजी भी रहेंगे। 14 अक्टूबर तक सांस लेने की आपको फुर्सत नहीं मिलेगी। 1 अक्टूबर से 14 तक हर व्यापारी, हर वर्ग बिजी रहेगा। फिर 15 अक्टूबर के बाद देखा जाए तो शनि का ड्रास्टिक चेंज होगा। शनि धनिष्ठा नक्षत्र में यानी मंगल के नक्षत्र में पहुंच जाएंगे और धनिष्ठा नक्षत्र के चौथे चरण में शनि देव चाहेंगे तो 15 तारीख से लेकर और 31 अक्टूबर तक देखा जाए तो व्यापारी वर्ग की किसी के जान पहचान के थ्रू कोई बड़ी डील करा सकता है, बड़ा काम दे सकता है, बड़ी कंपनी से आपका टाई अप करा सकता है। तो 15 से 31 अक्टूबर देखा जाए तो बहुत ही बड़ा ड्रास्टिक चेंज आपकी दुकान, आपके काम में आने वाला है। तो कुल मिला के 15 से 31 अक्टूबर व्यापारी के लिए जबरदस्त बदलाव वाला रहने वाला है। तो मित्रों, इस कार्यक्रम में बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत। जय माता दी।